मरियपन थंगा वेलू ने महस पाँच साल की उम्र में अपना दाहिना पैर खो दिया था स्कूल में मैंने कभी अपने आपको दूसरे बच्चों से आलग नहीं समझा युवा मरियपन अपनी परिस्तिती के बावजूद एक अच्छे एथलीट थे मेरे कोच ने मुझे हाई जंप में भाग लेने के लिए प्रोचसाहिद किया जब मैंने शुरुवात की तो मुझे संदे था कि मैं ये कर पाऊँगा की नहीं एक स्माइल और अपने कोच के सहीयोग से मैं आगे बढ़ा और रियो पैरेलिंपिक गेम तक पहुँचा जंप से पहले मुझे नर्वसनेस हुई लेकिन फिर भी मैंने स्माइल करके अपना सर्वशेष्ट प्रदर्शन दी आज भी जब मैं उस विनिंग मुमेंट के बारे में सोचता हूँ तो मुस्कुराता हूँ